नमस्कार नेक्स नाइन लाइफ देख रही हैं आप और मैं हूँ आपके साथ प्रज्या सिंख टीवी आक्ट्रेस तुनीशा शर्मा की केस में रफदार आरोपी श्रजान खान ने जमानत के लिए बंबे हाई कोट में कल जमानत याच्छी का देखिल करती जिहाँ आपको बदा देए कि अरोपी श्रजान खान ने 23 जनवरी को अपनी बेल अपील दाखिल की जिस पर 30 जनवरी को सुनवाई होनी है आपको बता दे कि इस से पहले शिजान खान ने FIR रद करने के लिए भी आचिका दाखिल की थी जिस पर अगले सोंबार को सुनवाई होनी है जो यहाँ साफ तोर पर कहा जा सकता है कि इस केस में अब शिजान खान पर काफे ज्यादा मुश्किले बढ़ती होई दिखाए दे रही है आपको बता दे कि शिजान खान की जमानती आचिका को मुंबई के वज़ाई को टिर से 13 जनवरी को रद कर दिया गया था और अब 30 जनवरी को हाई कोट में शिजान खान की जमानती आचिका पर सुनवाई होनी है 30 जनवरी को यह पता चल जाएगा कि शिजान खान तुनी शर्मा की केस में मुझरिब है या नहीं और हाई خोट शजान खान को जमानत दे गा या नहीं क्योंकि आपको बता दे के अगर वसईAN कोट की तरह हाई कोट ने भी शजान खान की जमानत याचिका को रद्ध कर दिया तो फिर इस केस में शजान को सजा मिलने से कोई नहीं बचा पाएगा तो 30 जनवरी को होने वाली सुनवाई काफी जादा एहम है खास दोर पर शजान खान उनके परिवार और उनके वाकील के लिए क्योंकि वाकील की ओर से ये दावा किया गया है कि शजान खान को हाई कोट से मुझा मानत दिला कर रहेंगी लेकिन अगर जमानत दिलानी है तो उसके लिए वकील को पुखता सबूत हाई कोट में पेश करने होंगे और अगर ऐसा नहीं किया तो मज़पूरन हाई कोट का भी वही फैसला देखने को मिलेगा जो मुंबई के वसाई कोट की तरफ से 13 जनवरी को सामने आया था हाला कि इसे लेकर आपकी क्या राय है क्या शुजान खान को हाई कोट से जमानत मिलेगी या नहीं अपनी राय कमेंट बॉक्स में सरूर शेयर कीजिगा आज के लिए इस खास खबर पर इतना ही मुझे दीजिए जासत नमस्कार